अपनी मांगों को लेकर मातंग समाज का आजाद मैदान में एक दिवसीय उपोषण। अपनी विभिन्न मांगों को लेकर मातंग समाज आज रास्ते पर है। जी हां, अपने विभिन्न मांगों को लेकर मातंग समाज के लोग मुंबई के आजाद मैदान में एक दिवसीय उपोषण पर बैठे हैं। क्रांतिकारी वीर लहुजी सेना महाराष्ट्र राज्य संगठन की तरफ से चक्री उपोषण किया गया है। महाराष्ट्र में पिछड़ा वर्ग के कहे जाने वाले यह मातंग समाज कई वर्षों से अपनी मांगों को लेकर विभिन्न प्रकार के आंदोलन कर चुके हैं, पर उनकी सुनवाई कोई भी सरकार नहीं कर रही है। अनुसूचित आरक्षण वर्गीकरण, साहित्य रत्न अन्नाभाऊ साठे संशोधन प्रशिक्षण संस्था निर्मित करने, अन्नाभाऊ साठे के जन्मभूमि पर भव्य स्मारक बनाने, महाराष्ट्र के कई योजनाओं के लाभ मिलने, ऐसे कई कारणों को लेकर यह समाज आकर्षित होता दिख रहा है। उनका साफ यही कहना है कि मातंग समाज का अगर कल्याण नहीं किया गया तो किसी भी सरकार को साथ नहीं देंगे। साथ ही साथ अपनी मांगों को पूरा करने के लिए वह और ठोस कदम उठा सकते हैं। इस कुपोषण में डॉक्टर राजेंद्र अडागले, रमेश रोकड़े, अम्ब साहेब, मारुति बाघमारे आदि लोग शामिल हुए।
जब लोगों की मांगें पूरी नहीं होती है और लोग जो है अपशब्द हो जाते हैं, तब वो मोर्चा और आंदोलन के नियत तक उनको पहुंचती है। इस वक्त हम खड़े हैं आज़ाद मैदान में। आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे कुछ लोग खड़े हैं जिनकी विभिन्न मांगें हैं, जिसको लेकर के वो सरकार से अपना निवेदन दे रहे हैं और यहाँ पे एक दिवसीय उपोषण पे बैठे हैं। ये जो संस्था है, ये इनका सिर्फ यही कहना, मातंग समाज के लोग हैं, इनका कुछ ऐसे मांगे रहती है, चूँकि पिछड़े गरीब लोग रहते हैं, इनका मांगे रहती है और सरकार जो है कहीं ना कहीं जो है इनको इनकी मांगे पूरी नहीं कर रही है। हमारे साथ सर है, सर क्या कहना चाहेंगे, किस तरह की आप लोग जो है आज उपोषण पर बैठे हैं और मांगे क्या है, जो कि विभिन्न मांगे बहुत सारे रहते हैं, लेकिन जो अमूल्य मांगे जो है जिसके लिए आप लोग कहीं ना कहीं जो है पीछे गिरते थे।
सकल मातंग समाज महाराष्ट्र और लहुजी क्रांतिवीर लहुजी सेना महाराष्ट्र की ओर से आज़ाद मैदान में ये आज एक दिवसीय धरने आंदोलन का आयोजन किया गया है। ये सकल मातंग समाज और क्रांतिवीर लहुजी सेना ये मातंग समाज का महाराष्ट्र भर का एक संगठन है। आज तक भारत के स्वतंत्रता के बाद आज तक 75 साल में ये मातंग समाज जो शेड्यूल कास्ट में आता है, इसके तरफ दुर्लक्ष्य किया गया है। तो जो जो भी महाराष्ट्र शासन या केंद्र शासन की जो सवलती है, जो निधि आता है, वो आज तक हमारे समाज के हिस्से में नहीं आया है। ये आंदोलन आज हमारे क्रांतिवीर लहुजी सेना के संस्थापक अध्यक्ष राजेंद्र अडागले जी, उनके महाराष्ट्र के प्रेसिडेंट माननीय रमेश नाना रोकड़े जी और हमारे तमाम मातंग समाज के कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में ये धरने आंदोलन हो रहा है। तो हमारा मुख्यतः ये एक जो हमारी महाराष्ट्र के मातंग समाज की मांग है कि अनुसूचित जाति का जो आरक्षण है वो आरक्षण आज तक हमें हमारी लोकसंख्या के हिसाब से नहीं मिला है। तो उस हिसाब से हमें आरक्षण पाने के लिए ना ही मातंग समाज को, लेकिन जो शेड्यूल कास्ट में शेड्यूल कास्ट की सूची में 59 कास्ट आते हैं, वो 59 में से 48 कास्ट 58 कास्ट को इसका जो हिस्सा मिलना चाहिए, प्रॉपर हिस्सा आज तक मिला नहीं है। इसलिए हमारी, हमारे साथ ये जो 58 कास्ट है शेड्यूल कास्ट की, उनकी ये मांग है कि हमें शेड्यूल कास्ट में सब कैटेगराइजेशन किया जाए, उसका उपवर्गीकरण किया जाए, ताकि उपवर्गीकरण उनकी जो वास्तव में संख्या है उस संख्या के हिसाब से अगर उपवर्गीकरण किया गया तो जो भी गवर्नमेंट की योजना है, जो भी गवर्नमेंट का फंड है, जो भी गवर्नमेंट का ये समाज के विकास के लिए आने वाला निधि है, वो इनको समान तरीके से बांटा जाएगा और उसका विकास होगा। ये हमने इसके लिए महाराष्ट्र में सकल मातंग समाज की ओर से इसी आज़ाद मैदान में हमने एक यात्रा निकाली, दौंडी यात्रा पिछले 20 जुलाई को, जो पुणे से आज़ाद मैदान तक आए और सैकड़ों के कार्यकर्ता उसमें पुणे से भरी बारिश में भीगते हुए रास्ते से हम पुणे से बॉम्बे आए, चिराग अपना अन्नाभाऊ साठे का पुतला उसके पास चेंबूर के, वहाँ से हम आज़ाद मैदान में पैदल चलते आए और हाथ में हमारी हल्की जो डंगोरा बोलते हैं, हल्की बोलती है, वो हल्की लेके इस सरकार को जगाने के लिए हमने आए। और इस जिस दिन बाईस जुलाई को ये दौंडी यात्रा यहाँ हुई, उस दिन महाराष्ट्र के सभी ट्रेनें बारिश की वजह से बंद था, सब तरफ रेड अलर्ट था। पुणे से आने वाले ट्रेनें बंद थे, लोकल मुंबई के जो है वो लोकल सब बंद थे। तो उसी अवस्था में भी महाराष्ट्र से करीब करीब 15 से 20 हजार मातंग समाज यहाँ आज़ाद मैदान में इकट्ठा हुआ और दिन भर उस दिन वो दौंडी यात्रा की रैली होती रही। महाराष्ट्र के सभी पार्टियों के सभी पार्टियों के लीडर वहाँ हमारे ये आंदोलन को विजिट करने के लिए आए, हमारी बात समझने के लिए आए। लेकिन ये जो अन्नाभाऊ साठे अनुसूचित जाति का वर्गीकरण हो और हमारी दूसरी मांग है अन्नाभाऊ साठे प्रशिक्षण और संशोधन संस्था, इसका, आ, उसका नाम आरटी है, उसकी मांग हो। लहूजी साळवे अभ्यास आयोग का आयोग का गठन 2003 में कांग्रेस के कार्यकाल में किया गया था, उसका अभ्यास करके 2008 को वो लहूजी साळवे अभ्यास आयोग महाराष्ट्र शासन को सौंपा गया। उसके बाद में 2011 में वही महाराष्ट्र सरकार ने उसमें से जो हमारी आरक्षण की, स्वतंत्र आरक्षण की मांग थी वो बाजू में रखे, ऐसे थातुर मातुर कुछ हमारे 84 मांगे थे उसमें, उसमें जो सिफारिश की गई थी उसमें से करीब करीब 60-68 मांगे उसमें रखे गए जो छोटे छोटे थे, तो भी उसका भी इम्प्लीमेंटेशन 2011 से लेके अब तक उसका भी इम्प्लीमेंटेशन ये सरकार नहीं कर पाया है। तो उसके अगेंस्ट में हमारा ये मातंग समाज का महाराष्ट्र भर का ये जो प्रोग्राम चल रहा है। दूसरी बात, लहू हमारा लोकशाहीर अन्नाभाऊ साठे विकास महामंडल जो महाराष्ट्र के मातंग समाज के लिए एक आर्थिक महामंडल है, इनको कोई बैंक वाला द-, अपने दरवाजे में खड़े कर नहीं देता, उसके पास उसको गारंटी देने के लिए कुछ नहीं है। ऐसा समाज उसको लोकशाहीर अन्नाभाऊ साठे की महामंडल की तरफ से उनको जो लोन मिलता था, कर्जा मिलता था, कुछ थोड़ा बहुत अनुदान भी मिलता था, लेकिन हमारे उस महामंडल में भ्रष्टाचार हुआ, भ्रष्टाचार की उसकी इंक्वायरी चलती रही, उसका भ्रष्टाचार और उनकी इंक्वायरी का नाम लेके करीब करीब 9 साल से लोकशाहीर अन्नाभाऊ साठे विकास महामंडल जो कि महाराष्ट्र के मातंग समाज को रोजगार दिलाने के लिए कुछ हद तक काम करता था, वो महामंडल भी बंद करके रखा है। करीब करीब सभी योजनाएं महामंडल की बंद है, उसको बजट नहीं दिया जाता है। हमारा सरकार से सवाल है, जिस जिस संस्था में महाराष्ट्र में, जिस जिस संस्था में देश में भ्रष्टाचार हुआ है, यहाँ महाराष्ट्र में बहुत सारे बैंक है, एमएससी बैंक जहाँ महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक बोलते हैं, उसमें भी करोड़ों रुपए का भ्रष्टाचार हुआ। क्या तुम वो बैंक बंद करके रखे क्या? हम पूछने वाले नहीं हैं। ये समाज जो दब, दब, जो गरीब समाज है, ये समाज इकट्ठा नहीं होता, रास्ते पे नहीं आता, इसकी ताकत नहीं है, इसके पास उपद्रव्य मूल्य जिसको बोलते हैं वो नहीं है, इसलिए इसके तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा था। तो अभी सरकार को हमारी चेतावनी है, मातंग समाज अब रास्ते में आने के लिए तैयार हो गया है। हमारे हित में जो बात करेगा, हमारी जो सोचेगा, हमारा विकास के बारे में जो सरकार सोचेगी उसके साथ हम रहेंगे। अगर जो सरकार हमारे हित के बारे में सोच, नहीं सोचेगी, ये जो अबकड़ा का इशू है, जो आरटी का इशू है, लहुजी साळवे अभ्यास आयोग का इशू है, अन्नाभाऊ साठे विकास महामंडल का इशू है, डॉक्टर बा-, डॉक्टर, डॉक्टर अन्नाभाऊ साठे को भारत रत्न किताब देने के लिए महाराष्ट्र सरकार से सिफारिश करो, ऐसी हमारे अनेकों साल से सरकार के तरफ मांगनी है, लेकिन वो भी सरकार, ये महाराष्ट्र सरकार केंद्र सरकार को भेजने के लिए तैयार नहीं है। भारत रत्न दिया तो तुमको क्या करोड़ों रुपए का निधि लगने वाला नहीं है, तुमको क्या पैसा लगने वाला नहीं है, तुम्हारे बजट पे कोई बोझ आने वाला नहीं है। तो भी एक हमारे स्वाभिमान की बात है, हमारे अस्मिता की बात है, हमारे स्वाभिमान और अस्मिता का सम्मान करने का इस सरकार को जरूरत नहीं लगती है। इसलिए हम ये सरकार अगर हमारी ये मांगे। और दूसरा, हमारा क्रांतिवीर लहूजी साळवे का पुणे, पुणे में बहुत बड़ा स्मारक है। वो स्मारक के लिए हम कितने सालों से क्रांतिवीर लहूजी साळवे इस भारत के स्वतंत्रता के लिए उनके पिताजी राघोजी साळवे और खुद क्रांतिवीर लहूजी साळवे ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़कर अपना बलिदान दिया है। ऐसे खून से हम आते हैं, ऐसा डीएनए मातंग समाज का है। ये इस राष्ट्र पे प्यार करने वाले, इस देश पे प्यार करने वाले हमारा समाज है। तो भी इस देश पे हम जो राष्ट्रवादी है, ये देश पे प्रेम करने वाले हैं, ये अंग्रेज अंग्रेजों के खिलाफ लड़के ये देश को स्वतंत्रता मिलने के लिए हमारी कौम लड़ी है। हमारे क्रांतिवीर लहूजी साळवे के पिताजी राघोजी साळवे, क्रांतिवीर साळवे, क्रांतिवीर लहूजी साळवे लड़े हैं। ऐसे ऐसे लोगों के लिए इनका स्मारक बनाने के लिए हमारे सरकार के पास बजट नहीं है। यहाँ चिराग नगर में साहित्य रत्न लोकशाहीर अन्ना भाऊ साठे का पुतला उनका स्मारक बनाने के लिए अनेकों साल से हम सरकार की तरफ मांग कर रहे हैं, लेकिन इसके तरफ भी उनका कोई ध्यान नहीं है। वहाँ की ज़मीन और जहाँ अन्ना भाऊ साठे जहाँ रहते थे उनके जगह पे वो जगह लेकर उस पे एक स्मारक स्मारक बनाने के लिए हमने मांग की है। उसके लिए भी सरकार करने के लिए कोई हलचल नहीं कर रहा है। ये दो आंदोलन होने के बाद में माननीय मुख्यमंत्री साहब के तरफ हमारी बैठक हुई, करीब करीब एक घंटा बैठक चली। वो बैठक में माननीय मुख्यमंत्री महाराष्ट्र के बोले कि एक से डेढ़ महीने के अंदर तुम्हारा जो अबकड़ है इसके इसकी हम घोषणा करेंगे, आरटी की निर्मित करेंगे, अन्नाभाऊ साठे विकास महामंडल को भरी तरतूद करके निधि दे के महामंडल चालू करेंगे और लहूजी साळवे कर्मचारी, लहूजी साळवे आयोग की सिफारिशों को पूरे लागू करेंगे। लेकिन डेढ़ महीना हो गया, उसके बाद में हमने दूसरा मोर्चा, अगला कदम हमारा ये महाराष्ट्र भर में हम समाज इकट्ठा करने के लिए, समाज में जनजागृति करने के लिए घूम रहे हैं और ये विषय पे हम सरकार को अल्टीमेटम देते हैं।
अगला कदम आपका क्या होगा?
अभी बाद में शंभू राजे देसाई जो हमारे ये सब्जेक्ट के लिए सीएम ने बोला था, उनके तरफ मीटिंग हुई है, उनके मिनट्स अभी आज हमारे हाथ, आजकल में हमारे हाथ में आ जाएंगे। उन्होंने बोले तीन महीने के अंदर ये विषय पर हम डिसीजन लेंगे, लेकिन उसके मिनट्स आने को करीब मीटिंग होके दो महीने हो गए, उसके मिनट्स आने को आजकल में दो महीने मिनट्स आने को लग रहे हैं। तो तीन महीने के अंदर वो हम सब जो हमने हमको आश्वासन दिया था वो पूरा करता बोले, लेकिन वो भी ऐसा आधा, आधा अधूरा रह गया है। अभी सरकार की तरफ से बेंगलोर कर्नाटक सरकार ने अनुसूचित जाति के आरक्षण में वर्गीकरण किया है। वो केंद्र सरकार एक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया है, जोगेंद्र सिंह वर्सेस पंजाब का 2020 का जो जजमेंट आया है, उस जजमेंट में क्लियर क्लियर बताया गया है कि state government is the best जज, state government can study the society Who are जो पीछे है शेड्यूल कास्ट में, उनकी स्टडी करके उसके ऊपर वो स्वतंत्र ऐसा आरक्षण दे सकता है, स्टेट गवर्नमेंट को वैसे अधिकार है। इस तरह से वो जजमेंट में दिया गया है 2020 के। वो जजमेंट के आधार पर कर्नाटक की सरकार ने पिछले पिछला जो इलेक्शन था कर्नाटक का, उसके एक डेढ़ महीना पहले वो सरकार ने वहाँ वहाँ के शेड्यूल कास्ट के आरक्षण में अ ब क का ऐसा वर्गीकरण करके आरक्षण दिया है। हमारी सरकार ने हमें बोला है कि हमारा एक महाराष्ट्र का अधिकारियों का शिष्टमंडल, अधिकारियों का और हमारे सकल मातंग समाज का शिष्टमंडल कर्नाटक को जाके वहाँ से स्टडी करके उसके ऊपर वो यहाँ लाएंगे और उसके उसके ऊपर अपन महाराष्ट्र सरकार की डिसीजन लेंगे, ऐसा किया है। और छोटी मोटी बहुत सारी मांगे मातंग समाज की है। हमारे हमारे पास हमारे मातंग समाज आजकल ट्रेडिशनल माइंडेड है। हमने सद, सब, सब परंपरा के साथ रहने की मानसिकता वाला समाज है, लेकिन उसकी कीमत करना ये सरकार और ये व्यवस्था जानती नहीं है। इसीलिए भी हम आज सरकार के अपोज में, चाहे कौन से भी सरकार का हो, तो कौन से भी पक्ष का सरकार का हो, हम उसके खिलाफ, हम भी कोई पार्टी के पदाधिकारी है। अगर हमारी भी पार्टी इस कानून में या आने वाले इलेक्शन तक अगर कोई हमारी पार्टी भी इसमें अगर डिसीजन ले, ले नहीं लेगी तो जो सरकार, जो लोग हमारे साथ इस डिसीजन के साथ रहने वाले, वैसा मातंग समाज महाराष्ट्र में उनके साथ रहेगा। और इनको जो हमारे साथ सरकार में रह के अगर ये नहीं कर पाए तो इसकी सजा वो सरकार को और वो पार्टी को भुगतनी पड़ेगी। धन्यवाद।
किस तरह से जो है यहाँ पे उपोषण में बैठे, यहाँ पे पूरे मातंग समाज के लोग हैं। मातंग समाज जो है कई सालों से जो है वो उपोषण पे बैठती आई है। उनको जो है हर समय जो है जब इलेक्शन होता है तभी मातंग समाज को याद आता है, बाकी समय उसको जो है अंडर एस्टिमेट किया जाता है।
ये बात आप सही बोले कि जब भी इलेक्शन आता है, वोटिंग की ज़रूरत होती है तो मातंग समाज या सब समाज दिखते हैं, लेकिन जब जीतने के बाद में कोई समाज का मांगे पूरी नहीं होती। इसी तरह गए सत्तर साल से हमारा समाज अपनी मांग के लिए लड़ रहा है। आज हमारे समाज में अशिक्षितता ज़्यादा बढ़ी हुई है, अंधश्रद्धा ज़्यादा बढ़ी है, उसके वजह से हम लोगों का विकास नहीं हुआ है। आज नौकरी में हमारा समाज कम है, शासन में समाज कम है। इसी तरह इसी मांग के लिए हम क्रांतिवीर लहूजी सेना गए। अनेक वर्षों से इस शासन दरबारी हम लोग न्याय मांग रहे हैं कि हम लोगों का समाज का आरक्षण का विषय है और आद्य क्रांति गुरु लहूजी वस्ताद साल्वे अभ्यास आयोग का विषय है। ये सारे विषय को लेके हम आज यहाँ पे चक्रीय उपोषण करने बैठे हैं।
अगला स्टेप, जैसे आप एक दिवसीय बैठे हैं, कई बार जो है मातंग समाज बैठ चुकी है, लेकिन सरकार के कान पे रूंग नहीं गिरता है, वो उनका जो है वो वही करते हैं जो उनको करना रहता है। अगला स्टेप क्या लेंगे, चूँकि मातंग समाज जो है एक महाराष्ट्र का एक पार्ट एंड पार्सल है।
बाईस जुलाई में माननीय मारुति जी वाडेकर के नेतृत्व में सकल मातंग समाज ये पूरे महाराष्ट्र भर में आंदोलन कर चुके हैं।
उसके लिए हम लोग को कुछ टाइम दिया है। वो टाइम का हम लोग कल दो तीन दिन है, कुछ टाइम है, अगर ये टाइम में कुछ हमारा मांगे पूरी नहीं हुए तो महाराष्ट्र भर हम लोग चक्का जाम करेंगे और इसी आज़ाद मैदान में मातंग समाज के न्याय हक के लिए मैं अपना ध्यान अपना आत्महत्या करने को तैयार हूँ।
तो देखा आपने कि जिस तरह से मातंग समाज के लोग जो है वो पूरी तरह से आक्रोशित दिख रहे हैं। उनका साफ कहना है कि अगर उनकी मांगे पूरी नहीं होती है तो वो आगे कुछ करने के लिए पूरी तरह से कोशिश करेंगे। कैमरा पर्सन रवि के साथ संध्या श्रीवास्तव।